भर्त्रहरी के जीवन के विशय में निश्चित रूप से कुछ कहा नहीं जा सकता कहते हैं कि इसा पूर्व की पहली या दूसरी शताबदी में महराज गंधर्व सेन उज्जैन के राजा थे उनकी दो पत्निया थी पहली पत्नी के पुत्र थे भर्त्रहरी और दूसरी के पुत्र थे विक्रमादित्य जिनके नाम पर विक्रमी ये संवत प्रचलित हुआ पिता की मृत्यु के उपरांत पहले भर्त्रहरी को राजभार मिला परंतु कुछ काल बाद ही उन्हें वैराग्य हुआ और उन्होंने राज्य अपने छोटे भाई विक्रम को दे दिया जो विक्रमादित्य के नाम से प्रसिद्ध हुए श्री भर्त हरी द्वारा लिखित संस्कृत के कई ग्रंथों में उनकी शतक त्रई सर्वाधिक विख्यात है स्वामी विवेका नंद ने अपने पत्रों तथा व्याख्यानों में अनेक स्थानों पर इनके उद्धरन दिये है प्रस्तुत है भरत्र हरिकृत वैराग्य शतकम जिनका मुखमंडल जटाओं में आभुशन के रूप में स्थित सुन्दर चंद्रकला की प्रकाशमान किरणों से उद्भासित है जिन्होंने लीला मात्र से चंचल काम देव रूपी पतंग को दग्द किया है जो सभी मंगलमय अवस्थाओं के आरंभ में प्रकट होकर जीव के चित में फैले अपार अज्ञान अंधकार के समूँ को समूल नाश करते हुए साधकों के चित को विमल ज्ञान रूपी दीपक से आलोकित करते हैं वे महादेव शिव योगियों के हिरदय मंदिर में सदा विराजित हैं अनेक दुरगम विशम स्थानों में भटकने पर भी मुझे धन आदी रूप में किसी भी फल की प्राप्ति नहीं हुई अपने जाति कुल के अभिमान को त्याग कर की हुई धनवानों की मेरी सेवा भी व्यर्थ गई कव्वे के समान डरते तथा अपमान सहते हुए मैं दूसरों के घर खाता रहा रे पाप कर्मों में लुब्ध रहने वाली तृष्णे इतने पर भी तुझे संतोश नहीं हुआ जो तु दिन पर दिन बढ़ती चली जा रही है गड़े हुए धन के लोब में मैंने धर्ती को खोदा सोना पाने के लिए मैंने पहाडी धातुओं को गलाया व्यापार हे तु मैं समुद्र पार गया राजाओं की सेवा की मंत्र सिध्ध के निमित रात रात भर शम्षान में बैठा रहा परंतु मुझे एक कानी कौडी भी न मिली अतै रेत्रिशने अब तो मुझे छोड़ दे अपनी स्वार्थ सिध्ध हे तु मैंने दुर्जनों के दुर्वचन और उनके आराधकों के उपहास बड़ी कठिनाई से भीतर के आंसुओं को रोकते हुए सूने मन से सहे और धन के मद से जड़ी भूत बुद्धिवाले लोगों के सामने हाथ जोड़ कर खड़ा रहा हे हताश त्रिशने तु मुझे इससे अधिक और क्या न चाहेगी के समान चंचल इन प्राणों की रक्षा के लिए क्या-क्या नहीं किया अर्थात सारे दुशकर्म किये यहां तक की धन के मद में चूर धनिकों के सामने निरलज होकर अपना गुणगान करने का पाप भी हमने किया हमने वास्तविक शमा भाव से ख्षमा नहीं किया संसार के विविद सहज लभ्य सुखों की तुच्छता समझ कर संतोष पूर्वक उनका त्याग नहीं किया बल्कि मजबूरी में किया कठोर ठंड हवा धूपादी के कश्ट सहन किये परंतु चांदरायन आदी तप में नहीं तपे दिन रात धन का चिंतन किया परंतु सहमित प्राणों से महादेव शिव के चरणों का ध्यान नहीं किया मुनियों द्वारा जो भी किये जाते हैं वो सारे कर्म हमने किये परंतु उचित भाव ना होने के कारण उन-उन कर्मों के फलों से हम वंचित रह गए हमारे द्वारा विश्यों का भोग नहीं हुआ, बलकि हम ही विश्यों द्वारा भोगे गए वरत उपासना आदी तप हम से नहीं हुए, बलकि हम ही तृविध तापों से तप्त हो गए काल नहीं बीता, बलकि हम ही बीत गए विशियों की कामना बुड़ी नहीं हुई बलकि हम ही जरा जीन हो गए हमारा मुख मंडल जुरियों से आकरांत हो गया है सिर श्वेत केशों से चिन्नित परिपूर्ण हो गया है शरीर शिथिल होता जा रहा है परन्तु एक मात्र त्रिशना ही ऐसी है जो तरुण जवान होती जा रही है जागतिक विशियों को भोगने की इच्छा दूर हो चुकी है पौरुष का अभिमान भी नश्ट हो चुका है प्रान तुल्य समवैस्क मित्र भी स्वर्ग सिधार चुके हैं अब धीरे धीरे छड़ी के सहारे ही उठना हो पाता है आखे भी घने अंदकार से रुद्ध हो रही है अहाँ फिर भी मेरा ये मूड शरीर मृत्यु का विचार आते ही चौक उठता है आशा नाम की एक नदी है जो मन के संकल्प विकल्प रूपी जल से परिपून है इसमें तृष्णा की तरंगें उठ रही है इसमें विश्यों के प्रतियासक्ती रूपी मगर निवास करते हैं इसमें भोग्य वस्तुओं की प्राप्ती और अप्राप्ती की चिंता रूपी पक्षी विहार करते हैं ये नदी बड़ी गहरी और तट के धैर रूपी व्रिक्ष को उखारने वाली है इसमें मोहो रूपी दुस्तर भवर है इसके चिंता रूपी उँचे तट है इसके पार गए हुए निर्मल चित्त से युक्त श्रेष्ट योगी गण ही ब्रह्मा नंद का उपभोग करते हैं इस अनादी संसार चक्र में फल के निमित किये गए कर्मों में मुझे कोई कल्यान नहीं दिखाई दे रहा है पुण्य कर्मों आदी के फल भी अनित्य होने के कारण मेरे मन में भय का ही संचार करते हैं विश्या सक्त लोगों के जीवन में महान पुण्य द्वारा बहुकाल तक संचित सुख भोग की सामग्रियां भी व्रिद्धी को प्राप्त होकर अन्त तह अशेश दुखों का ही कारण बनती हैं भोग्य पदार्थ दीर्ग काल तक साथ रहने पर भी अन्त में निश्चित रूप से छूट जाएंगे लोग स्वेच्छा पूर्वक इन विश्यों का त्याग नहीं करते तो भी इन से बलात बिछुणने में क्या भेद है भोग्य विशय अपने आप ही चले जाने पर चित में असीम पीडा के कारण होते हैं परंतु स्वेच्छा पूर्वक त्याग दिये जाने पर ये निश्चित रूप से अपार शान्ति का सुख प्रदान करते हैं ब्रह्म ज्यान से उत्पन विवेक से जिनका चित शुद्ध हो चुका है अहो वे कितना कठिन कर्म किया करते हैं कि उपभोग करने योग्य धन संपदा आदिका भी पूनत है कामना शुन्य होकर त्याग कर देते हैं दूसरी और हम लोग हैं पहले से अप्राप्त तथा वर्तमान में अनुपलब्ध और भविश्य में प्राप्त होने की संभावना से पूनत हर रहित मन की कलपना मात्र से पकड़ी हुई वस्तुओं को त्यागने में बिलकुल भी समर्थ नहीं है धन्य है वे लोग जो निर्जन पर्वत की कंदराओं में बैठ कर परम जोती रूप ब्रह्म का ध्यान करते हैं पक्षी जिनकी गोद में निर्भय बैठ कर उनके आनन दाश्रु का पान करते हैं परंतु हमारा जीवन तो केवल कल्पना लोक में ही रचित अठा लिकाओं या जलाशय के तट परस्थित क्रीडा कानन में विहार करते हुए ही बीत गया भिक्षा में प्राप्त होने वाला स्वादहीन भोजन और वो भी दिन में एक बार मिलता है भूमी ही बिस्तर और अपना शरीर मात्र ही परिवार है जीन शीन सैकणों टुकणों से बनी हुई गुदड़ी ही एक मात्र वस्त्र है इसके बावजूद अहो कितने शोक की बात है कि विशय वासनाए मेरा त्याग नहीं करती स्तन मास की ग्रंथियां है तथा पि उनकी उपमा स्वण के कलशों से की गई है मुख कफ की खान है तथा पि उसकी तुलना चंद्रमा से की गई है जांगों से होकर मूत्रादी बहता रहता है तथा पि उन्हें उत्तम हाती के सूंड से स्परधा करने वाला बताया गया है प्रतिक्षन दोश पूर्ण निंदनिय रूप को कुछ विशिष्ट कवियों द्वारा बड़ा महत उप्रदान किया गया है अनुरागी प्रेमियों में महा देव अतुल्निय रूप से विराज रहे हैं जिन्होंने अपनी प्रियतमा का आधा शरीर अपने अंग में धारण कर लिया है और दूसरी ओर स्त्री संग परित्यागी विरागियों में भी उनके समान अन्य कोई नहीं है बाकी सामान्य माया मुग्ध जन तो दुर्दम में कामदेव के सर्प युक्त बान अर्थात मुह से आहत होकर उपलब्द विश्यों का न तो भोग कर पाते हैं और न त्याग ही यही काम की विडम बना है अगनी की देहन शक्ति को न जानता हुआ पतंगा प्रज्योलित अगनी में जा पड़ता है मचली भी अग्यान वश लोहे के कटिये से युक्त मास को निगल जाती है परंतु इस संसार में हम मनुष्य ही ऐसे हैं जोकी जटिल अनर्थों के जाल रूप विशय भोगों को विनाश का कारण जान कर भी उनका त्याग नहीं करते अहो अग्यान की महिमा कितनी गहरी है प्यास से गला सूख जाने पर व्यक्ति शीतल मधुर जल पीता है भूग से पीडित होने पर शाक दहियादी से युक्त अन्न का भक्षन करता है काम की अगनी प्रबल होने पर द्रड़ता पूर्वक पत्नी का आलिंगन करता है व्याधी के प्रतिकार हेतु विपरीत बुद्धिकाव लंबन करने को ही लोग सुख मान बैठते हैं अज्यान से विमूड मानव ये मानकर इस संसार रूपी कारागार में निवास करता है कि मेरा मकान भव्य है, पुत्र सजनों द्वारा प्रशिंसित है, संपदा असीम है, पत्नी सहाई का है, युवावस्था नई है और जगत चिरस्थाई है परन्तु धन्य है वो व्यक्ति जो इन सब को शन भंगुर समझ कर त्याग कर देता है भूख से पीडित दीन मुखवाले बच्चों के द्वारा सदा जिसका जीन शीन वस्त्र खीचा जा रहा हूँ निर्धन अन्रहित घर में यदि अत्यंत दुखी घरवाली न दिख पड़े तो फिर कौन सा स्वाभिमानी धीर पुरुष अपनी याचना के अस्विकृत हो जाने के भय के कारण अवरुद्ध गले के साथ असपष्ट स्वर में अपने जल रहे पेट के लिए दीजिये शब्द का उच्चारण करेगा अर्थात बाल बच्चों के लिए ही ऐसा बोलना पड़ता है उदर पूर्ति के लिए याचना स्वाभिमानी लोगों के परम प्रिया आत्म सम्मान का नाश करती है चंद्रमा के आलोक में कमल के समान ही इससे हमारे सद्गुन संकुच्चत हो जाते हैं हमारी लज्जा संकोच रूपी हरी भरी लता को कुलहाडी के समान उनमूलित कर डालने वाला दुश्पूर्णिय पेट रूपी ये पात्र ही समस्त विडम बनाओं का कारण है भूख से पीडित होकर भी स्वाभिमानी व्यक्ति के लिए अपने समान कुलवाले लोगों के बीच दीन भाव से रहना उचित नहीं इससे तो अच्छा है कि भूख लगने पर वो अपनी पेट रूपी गुफा को भरने के लिए शास्त्रग ब्रामणों द्वारा किये जा रहे यग्यों के धुएं से काले हुए पुनीत गावों या विशालवनों में श्वेत वस्त्र के किनारों तक ढखे हुए भिख्षा पात्र के साथ प्रति दिन द्वार द्वार पर जाकर भिख्षा मांग कर प्राण रक्षा करें क्या हिमाले में स्थित गंगा तरंगों की फुहारों से शीतल, मनोहर शिला प्रिष्ठों से युक्त विद्याधरों के निवास लुप्त हो गए हैं तो फिर लोग क्यों अपमान सहित प्राप्त होने वाले दूसरों से प्राप्त होने वाले अन्न के लिए प्रयास करते रहते हैं। जो बड़ी कठिनाई से प्राप्त हुए अल्प धन रूपी गर्व वायू से संकुचित अपनी भ्रिकुटियां सर्वदा टेड़ी किये रहते हैं। हे मित्र उठो अब हम वन में चलेंगे। वहाँ पवित्र फल मूल द्वाराती प्रिया जीविका अपनाएंगे और ताजे नव पल्लवों से भूमी पर विस्तर सजाएंगे। वहाँ शुद्र अज्यानी मूड मन वाले और धन से रोग से विक्रत हुई वानी वाले राजाओं का नाम तक सुनने को नहीं मिलेगा। जब खाने के लिए प्रतेक वन के व्रिक्षों पर सहे जेवम स्वेच्छया प्राप्य फल विद्धिमान है। बीच बीच में ध्यान तूटने पर परवत की गुफा में पाशान की शया पर विश्राम करते हुए, अंतह करण में सहज भाव से स्फुरित होने वाली हसी के साथ, मैं उन लोगों के दिनों की याद करता हूँ, जो धनवानों के द्वार पर याचना के दुख से पीडित ह और जिनकी बुद्धी भोगों की प्राप्ति के लिए हीनता को स्विकार कर रही है। स्वयम में ही स्वन महिमा से महिमानवित परम संपदा के भंडार, मेरु परवत को ब्रह्मा ने किसके लिए बनाया है। क्योंकि उससे न तो संतोशी व्यक्ति के सुख में वृद्धी होती है और नहीं लोभी की तृष्णा ही शान्त होती है। ऐसा वो मेरु परवत मुझे तो जरा भी नहीं रुचता। भिक्षा का भोजन दैन्यरहित है, अतिस्तुखकारी है, सभी प्रकार के भयों को मिटाता है, ईश्या मद अभिमान आदि दुरगणों को दूर करता है, दुखों के प्रवा का नाश करता है, प्रति दिन सर्वत्र सहज ही प्राप्त होता है, पवित्र है और साधु जन को प्रिय है, ये भगवान शिव का खुला हुआ सदा वृत का अक्षय कोश है, अतै महान योगी गण इस अनक्षेत्र की प्रशंसा करते नहीं ठकते, विशियों के भोग में रोग का भय बना रहता है, उच्च कुल में आचार के भ्रष्ट होने का, धनसंचय में शाशक अत्यधिक मान सम्मान में अपमानित होने का, शौर वीरता में शत्र से हार जाने का, शारीरिक सौंदर में बुढ़ापे का, शास्त्रों के पांडित्य में प्रतिवादी से पराजित होने का, विद्या विनायदान धर्मादी सद्गुनों में दुष्टों द्वारा और शरीरधारण के विशय में यम अर्थात मृत्यू से भय बना रहता है, इस प्रकारे संसार में मनुष्यों के लिए सारी वस्तुएं भय से ही परिपूर्ण हैं, एक मात्र वेराग्य ही अभय प्रदान करने वाला है जीवन को मृत्यूने, अतिशोभामय योवन को बुढ़ापे ने, चित्त के संतोष को धन लिपसा ने, सैयम के सुख को प्रगल्भ नारियों के हाव भाव ने, विद्या विनयादी गुणों को इर्ष्यालू व्यक्तियों ने, वन्स्थली को सर्पों ने, राजा को दुर पुर्जन सभासदों ने, और एश्वर्य को अस्थिर्ता ने ग्रस्त कर रखा है। इस जगत में ऐसी कौन सी वस्तु है, जो किसी अन्नि के द्वारा ग्रस्त ना हो। विवश होकर बारम बार जन्म लेने वाले मनुश्य को मृत्यू शीग्र ही निगल जाती है। अतहे, निरंकुष विधाता के द्वारा भला ऐसी कौन सी वस्तु निर्मित हुई है, जो चिर स्थाई हो। अर्थात कुछ भी स्थेर्या स्थाई नहीं है। इंद्रियों के भोग्य विशय उच्च तरंगों में विखरने के समान चंचल हैं। प्राण भीक्षन भर में नश्ट होने वाले हैं। प्रेमिकाओं में विद्यमान यौवन के सुख की अभी व्यक्ति भी कुछ दिनों के लिए है। अतहे उपदेशक विद्वानों, इस अखिल विश्व को ही निसार समझ कर सब पर कृपा युक्त चित्त के साथ सब के उपकार की चेश्ठा में मनोयोग करो। देहधारियों के लिए विशय भोग मेग माला के बीच चमकती हुई तडित के समान चंचल है। मनुष्य की आयू हवा की जोंकों के बीच कमल के पत्ते पर पड़ी हुई जल की बूद के समान ख्षन भंगुर है। देहधारियों द्वारा यौवन का सुख भोगने की लालसा भी अनिश्चित है। अतै बुद्धिमान मनुष्य को चाहिए कि वो इस पर विचार करके यथा शीग्र धैरे तथा एकागरता द्वारा सहज लभ्य योग में अपनी बुद्धि को नियोजित करे। जीवन जल की तरंगों के समान चंचल है। यौवन की शोभा कुछ दिनों तक ही टिकने वाली है। धन-धन्यादी संपतियां मन में उठने वाले संकल्प विकल्पों के समान ही शडभंगुर है। भोग्य विशियों का प्रवाह वर्षाकाल में कभी-कभी चमकने वाली विद्युत माला के समान है। अपने प्रियाओं का अलिंगन भी चिरकाल तक नहीं रहता। अतहे इस भयानक संसार को पार करने के लिए एक मात्र ब्रह्म में ही अपने चित को लगाओ। गर्भवास के समय मनुष्य मलमूत्र से पूरित अपवित्र स्थान में शरीर को सिकोडे रहता है। युवावस्था में उसे अपनी प्रियसी के वियोग का विशम दुख जेलना पड़ता है। और वृद्धावस्था में भी सुन्दर नेत्रों वाली नारियों के अवग्या पूर्ण उपहास का पात्र बनना पड़ता है। ये मनुष्यों, बताओ, क्या इस संसार में थोड़ा सा भी सुख है। नहीं है। वृद्धावस्था बागिन के समान गर्जन करते हुए सामने खड़ी है। रोगादी भी शत्रों के समान शरीर पर आक्रमन कर रहे है। जीवन भी छिद्र युक्त घड़े से पानी के समान बहा जा रहा है। इसके बावजूद लोग अहित कर आचरण में लगे रहते हैं। ये बड़े ही आश्चर की बात है। ये संसार विविद प्रकार के शडभंगुर भोगों से मिलकर बना हुआ है। और इनी के कारण जन्म मृत्यु के चक्र में पड़े रहना पड़ता है। हे मनुष्यों क्या इसकी उपलब्ध के प्रयास में भटकते रहते हो। बहुत हुआ। यदि हमारी सुनो तो सारी आशाओं तथा कामनाओं को तिलांजली देकर अनन्या नुराग के साथ मन को अपने स्वरूप अर्थात आत्मा में एक आग्र करो। जिसमें इस्थित होने पर मनुष्य ब्रह्मा इंद्र वायुवादी देवताओं को तिनके के समान तुछ समझता है। जिस वस्तु की अनुभूती से तीनो लोकों के राज्यादी वैभव भी नीरस प्रतीत होते हैं। वो नित्य प्रकाशित सर्वोत क्रिष्ट ब्रह्मा नंद का सुख ही चिर विद्यमान रहने वाला है। अता एव हे साधो अन्निक्षन स्थाई भोगों में प्रीती मत रखना। वो मनोहर नगरी, वो महान समराट, उसे चारों ओर से घेरे हुए सामन्त वर्ग, उसके समीप रहने वाले विद्वान सलाकारों की मंडली, चंद्रमा के समान मुखवाली वे सुन्दर स्त्रियां, उद्धत राजकुमारों की वो टोली, चारणों की वे प्रशंसा पूनुक्तियां, ये सब ही जिसके वश में आकर मात्र स्मरण की वस्तुए रह गई हैं, उस काल को हम नमस्कार करते हैं। जिस घर में कभी अनेक लोग रहते थे, वहां आज एक ही व्यक्ति निवास करता है, और जिस घर में एक आदमी रहता था, उसमें बहुत से लोग हो गए, तथा अंत में कोई नहीं बचा। इसी प्रकार सबको निगलने वाला काल इस संसार रूपी बिसाथ पर रात दिन रूपी दो पासों को लुड़का कर, जीव रूपी गोटियों को चलाते हुए चौपड़ खेल रहा है। सूरि के उदय वास्थ होने के साथ ही साथ आयू का भी ख्षय होता रहता है। जीवन के विविद प्रकार के कर्तव्य कर्मों की व्यस्तता के बीच समय के बीतने का बोध ही नहीं रहता। आखों के सामने ही जन्म, बुढ़ापा, संकट तथा मृत्यू के कश्टों को देख कर भी मन में भय का संचार नहीं होता। सचमुची विस्मृती रूपी मोह मदर्या को पीकर ये संसार मतवाला हो रहा है। ये रात पिछली रात के ही समान है और आज का दिन भी वैसा ही है। ये जानकर भी उद्धमों में लगे हुए लोग, छिपे हुए प्रारब्द द्वारा परिचालित उस एक ही कारे में लगे रहते हैं। उसी प्रकार फिर उनी भोगे हुए विश्यों से संबंधित कारें के पीछे व्यर्थ ही दोड़ते रहते हैं। अहो, इस प्रकार के परिवर्तन शील संसार के द्वारा दुर्दशा ग्रस्त होकर भी हम अज्ञान के कारण लज्जित नहीं होते। जन्म मरण रूपी संसार के विच्छेदन, अर्थात, मोक्ष प्राप्ति हेतु, ईश्वर के चर्णों का शास्त्र विधी के अनुसार हमने ध्यान नहीं किया। स्वर्ग द्वार के किवाणों को खोलने में सक्षम धर्म का भी हमने उपार्जन नहीं किया। सपने में भी हमने पीन पयोधरों वाली नारी का अलंगन नहीं किया। हम तो केवल माता के योवन रूपी पुश्पितु ध्यान का उच्छेदन करने के लिए कुलहाडी के रूप में ही जन्मे हैं। प्रतिवादियों को हराने में सक्षम विनयादी गुणों से युक्त अभ्यसीन वेदादी विद्या का हमने अध्यन नहीं किया। हाथियों के मस्तक तथा पीठादी को विदीन करने वाली तलवार की नोक से अपनी कीर्ती को स्वर्ग तक नहीं पहुँचाया। चंद्रमा के उदैकाल में कांता के कोमल पल्लवों रूपी अधर रस का भी पान नहीं किया। अहा, निर्जन भवन में स्थित दीप के समान हमारी तरुनाई निरर्थकी चली गई। हमने दोश रहित मोक्ष दायनी शास्त्र विद्या को आयत नहीं किया। धन का भी उपारजन नहीं किया। सैयमित चित से माता पिता की सेवा भी नहीं संपन्न की। और सपने में भी चंचल तथा कानों तक फैले विशाल नेत्रों वाली प्रियतमा का आलिंगन नहीं किया। हमारी ये जाती हुई आयू कवे के समान दूसरों के द्वारा दिये हुए अन्न की लालसा में ही बीत रही है। जिन माता पिता से हमारा जन्म हुआ वे कपके काल के गाल में समा चुके हैं। जिन सगे संबंधियों, मित्रों तथा परिचितों के साथ हम बड़े हुए, वे भी परलोक गत होकर बस स्मृतियों के जरोखों में रह गए हैं। हम भी तो अब व्रिद्ध होकर नदी के कगार पर खड़े व्रिक्ष के समान प्रति दिन गिरने की राह देख रहे हैं। मनुष्य की आयू सौ वर्ष तक सीमित है। उसका आधा भाग तो रात को सोते हुए बीत जाता है। बचे हुए आधे का भी आधा अर्थात चौथाई भाग बचपन तथा बुढ़ापे में बीतता है। और बाकी चौथाई हिस्सा भी रोग वियोग आधी के साथ दूसरों की सेवा टहल यानी पराधीनता में गुजर जाता है। प्राणियों को इस जीवन में सुख मिलता ही कब है। अर्थात विचार करने पर सुख कहीं नहीं दिखता। रंग मंच पर अभिनेता के समान मनुष्य शन भर बचपन में गुजरने के बाद शन भर युवक के रूप में काम रस का उपभोग करता है। कभी वो निर्धन बनता है तो कभी वो पूर्ण सम्रधि का रसा स्वाधन करता है। उसके बाद बुढ़ापा आने पर उसका सारा शरीर जुर्यों से भर जाता है। और तब वो परदे के पीछे स्थित यमराज के लोक की ओर प्रस्थान करता है।